Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं अरबी पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में संविधान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में, और ये हमारा पहला पार्ट है। इसके बाद जो है हम लोग और भी बात करेंगे। तो अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। पहला प्रश्न है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे doctor Rajendra Prasad ji, doctor Sachchidanand Sinha ji, doctor B R Ambedkar ji, S Radhakrishnan ji. तो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी। देखिए, 19 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, ठीक है। इस दिन जो है अस्थायी रूप से अध्यक्ष चुना गया था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को, याद रखिएगा। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी, एस राधाकृष्णन, अंबेडकर जी या राजेंद्र प्रसाद जी। तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जो कि हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे। और 11 दिसंबर 1946 को जब दूसरी बैठक होती है संविधान सभा की, जिसमें राजेंद्र प्रसाद जी संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बनाए जाते हैं, ठीक है। प्रश्न हमारा, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी। देखिए, भारतीय संविधान सभा की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, और इसी दिन पहली बैठक हुई थी। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? Doctor Bhimrao Ambedkar, Pandit Nehru ji, doctor Rajendra Prasad ji, doctor C D Deshmukh ji. तो संविधान सभा में जो उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था वो प्रस्तुत किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने, ठीक है, याद रखिएगा। प्रश्न हमारा अगला, भारतीय संविधान सभा का निर्माण कब हुआ था, यानी कितने दिनों में हुआ था? दो वर्ष ग्यारह माह, दो वर्ष दस माह, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन या तीन वर्ष में। तो भारतीय संविधान का जो निर्माण हुआ था वो हुआ था दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में, ठीक है, इसका ऑप्शन आपका सी सही है। और इसी प्रकार से जो प्रश्न है आपके टेट के एग्जाम में पूछे जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा डिटेल से नहीं पूछा जाएगा, मुझे इतना पता है, क्योंकि आज तक जो है ज़्यादा डिटेल से नहीं पूछा गया है। तो उसी हिसाब से जो है प्रश्नों को मैंने अपने वीडियो में शामिल किया हुआ है, चाहे वो बाल विकास हो, हिंदी हो, चाहे वो आपका आईवीएस हो। अब बात है संविधान की, तो उसके बारे में भी हम लोग पढ़ रहे हैं।
तो प्रश्न हमारा, संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे आपके कौन थे, आपको पता है? ये थे जवाहरलाल नेहरू जी। संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू जी। अगला है, संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्हें लौह पुरुष कहा जाता है। ठीक है, देसी रियासतों को एकीकरण में जो है इनका बहुत ही योगदान था। तो प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष जो थे ये थे सरदार पटेल जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, और संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे पंडित नेहरू जी। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये काफ़ी बार पूछा गया है, आप लोग जो है इसको रट लीजिएगा। ठीक है, तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। अगला प्रश्न इसी पे है, प्रारूप समिति में कुल सदस्य थे। तो प्रारूप समिति में जो है कुल सदस्य थे सात। कौन कौन से थे नाम जान लीजिए। पहले नंबर पर तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, फिर थे एन गोपाल स्वामी अयंगर, ये तो दूसरे हो गए। तीसरे थे अल्लादी कृष्णा स्वामी अयंगर, चौथे थे के एम मुंशी और पांचवें थे मोहम्मद सादुल्ला, छठे थे बी एल मिश्रा, सातवें थे डी पी खेतान। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। तो प्रारूप समिति में कुल सदस्य थे सात, अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? Doctor V M, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, B N Rao, K M Munshi. तो संविधान सभा के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार थे B N Rao ji. B N Rao ji, इनका पूरा नाम है बेनेगल बेनेगल नरसिंह राव। तो भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार बी एन राव जी थे। ठीक है, प्रश्न हमारा अगला, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? तो इन्होंने जो भारतीय संविधान सभा थी, राष्ट्रीय ध्वज जो कि हमारा झंडा है, इसको जो है 22 जुलाई 1921 को अपनाया था। ठीक है, और अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय ध्वज का जो प्रारूप तैयार किया था वो तैयार किया था पिंगली वेंकैया ने। और हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसमें जो चक्र है उसमें चार चौबीस तिलियाँ हैं। ठीक है, और ध्वज की लंबाई और चौड़ाई में जो अनुपात है वो है तीन अनुपात दो का। याद रखिएगा, इस पर भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और जो चक्र है वो नीले रंग का है। ठीक है, अगला प्रश्न है, संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष थे। तो झंडा समिति के अध्यक्ष थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। भारत का संविधान कब अंगीकृत हुआ? यानी भारत का संविधान कब बनकर तैयार हुआ और ये कब अपनाया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास, 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो भारत का जो संविधान अंगीकृत हुआ था, यानी ये कब यानी कब ये अपनाया गया था? तो ये अपनाया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। यानी इस दिन जो है भारत का जो संविधान था वो बनकर तैयार हो गया था और संविधान सभा द्वारा अपना लिया गया था। ठीक है, इसी पर अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया? संविधान सभा द्वारा, ब्रिटिश संसद द्वारा, गवर्नर जनरल द्वारा, भारतीय संसद द्वारा। तो संविधान जो था भारत का वो संविधान सभा द्वारा जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। अगला है इसी पर प्रश्न, भारतीय संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950, 23 जनवरी 1950, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास। तो भारतीय जो संविधान था आपका ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को और अंगीकृत कब हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है। जितने भी प्रश्न मैंने शामिल किए हैं अपने वीडियो में आज के, इतने महत्वपूर्ण हैं कि हो सकता है आपको इसी में से एग्जाम में मिल जाए। तो प्रश्न है, किस वर्ष में जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया? 1948, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इक्यावन। देखिए जो राष्ट्रगान है हमारा जनगण मन, वो 1950 द्वारा, यानी सॉरी 1950 में जो है अपनाया गया था। 24 जनवरी 1950 को ये अपनाया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, राष्ट्रगान की समयावधि कितनी होती है? तो राष्ट्रगान की जो समयावधि होती है वो होती है बावन सेकंड की। ठीक है, राष्ट्रगान जो है हमारा जनगण मन, वो लिखा था किसने? वो लिखा था रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने। अगला है, भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह कब से अंगीकृत किया गया था? जो राजकीय चिन्ह है वो कब से अंगीकृत किया गया था? तो ये जो है अंगीकृत किया गया था कब से? 26 जनवरी 1950। 26 जनवरी 1950 से भी राजकीय चिन्ह अंगीकृत किया गया था। और राष्ट्रगान जो था हमारा वो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। ठीक है, अंगीकृत करना मतलब अपनाना।
अगला है, राष्ट्रगान किसने लिखा था? मैंने अभी आपको बताया था, राष्ट्रगान जो कि जनगणमन है, किसने लिखा है? रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने। इसी पर अगला प्रश्न है, राष्ट्रगान जनगणमन कब गाया गया था पहली बार? 1912 में 1920 में 1911 में 1915 में। तो जो राष्ट्रगान था, वो सबसे पहले जो है कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। और ये कब गाया गया था? ये गाया गया था 1911 में, ठीक है? तो एक बार जो है राष्ट्रगान पर हम नज़र डाल लेते हैं कि जो राष्ट्रगान जनगणमन है उसके बारे में जान लेते हैं। मतलब एक बार मैं सरसरी निगाह से बता देता हूँ कि जो राष्ट्रगान है सबसे पहले 1911 में कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। राष्ट्रगान जो है रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया है और इसकी समयावधि जो है बावन सेकंड की होती है, ठीक है। और ये 24 जनवरी 1950 को जो है भारतीय संविधान द्वारा अपनाया गया था। अगला प्रश्न है राष्ट्रगीत पर। राष्ट्रगीत हमारा वंदे मातरम है, तो ये कब अंगीकृत किया गया, यानी भारतीय संविधान में इसे कब शामिल किया गया? तो ये जो शामिल किया गया था, ये शामिल किया गया था 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। देखिए, राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय कैलेंडर एक ही दिन जो है अंगीकृत किया गया था। तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को जो है वंदे मातरम लिया गया। और राष्ट्रगीत किसने लिखा था? रविन्द्रनाथ टैगोर, राजेंद्र प्रसाद, बंकिम चंद्र चटर्जी, अंबेडकर जी। तो राष्ट्रगीत जो है ये लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने, ठीक है। और इसकी समयावधि जो होती है लगभग एक मिनट पाँच सेकंड, यानी कह सकते हैं पैंसठ सेकंड के लगभग होती है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है इसी पर प्रश्न है, राष्ट्रगीत जो है वंदे मातरम ये पहली बार कब गाया गया था? उन्नीस सौ छियासी, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ अस्सी। तो राष्ट्रगीत जो है हमारा वंदे मातरम ये पहली बार जो है अठारह सौ छियानवे में कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। यानी जो राष्ट्रगान था जनगणमन और राष्ट्रगीत, ये दोनों जो है कोलकाता अधिवेशन में गाए गए थे। जो हमारा राष्ट्रगीत था, जो राष्ट्रगीत है वो अठारह सौ छियानवे में पहली बार गाया गया था और जो हमारा राष्ट्रगान है वो गाया गया था 1911 में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कैलेंडर शक संवत कब अपनाया गया? तो मैंने अभी आपको बताया था कि 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था, यानी राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान, सॉरी राष्ट्रगीत और राष्ट्रीय कैलेंडर ये एक ही दिन अपनाए गए थे, ठीक है, याद रखिएगा। और आपका राष्ट्रीय ध्वज कब कब अपनाया गया था? ये अपनाया गया राष्ट्रीय ध्वज 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को।
अगला है, भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप किसने तैयार किया? B R Ambedkar, B N Rao, K Santhanam, K M Munshi. तो भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप बी एन राव ने अपनाया था, जो कि प्रथम संवैधानिक सलाहकार थे। तो भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप बी एन राव ने तैयार किया था। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, संविधान सभा की दूसरी बैठक कब हुई थी? मैंने अभी आपको बताया है, आपको पता ही होगा कि संविधान सभा की दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। इसी दिन जो है राजेंद्र प्रसाद जी जो है संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे, ठीक है। तो पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पिट का भारत अधिनियम सत्रह सौ चौरासी, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। तो कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय बनाने का जो प्रावधान किया गया था वो किया गया था रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा, और पहले जो जज थे वो थे एलिजा इम्पे, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद थे? यानी जब देखिएगा थे मतलब जब संविधान हमारा बना था तो उसमें कितने अनुच्छेद थे? 420, 390, 395 या 400। तो देखिए जब हमारा भारतीय संविधान बना था तो उस समय जो अनुच्छेद थे वो थे तीन सौ पचानवे, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियां हैं, यानी वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं? ये जो शब्द है ना, है और था थी, यही बहुत महत्वपूर्ण महत्व रखते हैं। तो भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियां हैं दस, आठ, बारह, सोलह। तो ये वर्तमान में जो है बारह अनुसूचियां हैं। जब हमारा संविधान बना था तो उस समय जो है आठ अनुसूचियां थीं, ठीक है। बाकी की चार अनुसूचियां जो हैं अभी जोड़ी गई हैं, अभी मतलब जब से देश आज़ाद हुआ है अब तक जो है चार अनुसूचियां जोड़ी गई हैं। अगला है, भारतीय संविधान के कितने भाग हैं? बीस, तेईस, इक्कीस, बाईस। तो भारतीय संविधान जब बना था और वर्तमान में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ, भारतीय संविधान के बाईस भाग हैं। इसका ऑप्शन आपका डी सही है। तो देखिए इस प्रकार से हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।